Audio Jungle.
नमस्कार, BCN News की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में मैं क्षितिजा आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हमारे साथ है डॉ.सिद्धार्थ जैन। ये स्पोर्ट इंजरी कंसल्टेंट है, उज्जवल मल्टीस्पेशलिटी हॉस्पिटल में अपनी सेवा देते हैं। उनसे हम जानेंगे उनके करियर के बारे में, उनकी जो जर्नी है कि और डॉक्टर बनने के बाद वो जब उज्जवल उज्जवल मल्टीस्पेशलिटी हॉस्पिटल में वो ज्वाइन हुए, उनकी ये जर्नी कैसी रही, इसके बारे में आज हमसे जानते हैं। क्या बताओगे सर, आप स्पोर्ट इंजरी कंसल्टेंट हो और डॉक्टर आप हो, स्पेशल स्पेशलिटी आपकी स्पोर्ट इंजरी कंसल्टेंट में है, तो मुझे ये बताइए मेडिकल फील्ड में जाना आपने कैसे चुना है?
बचपन से ही मेरा ये घर का माहौल था कि सभी लोग थोड़ा स्वास्थ्य सेवा से जुड़े हुए थे। मेरे ताऊजी डॉक्टर थे, पिताजी भी मेडिकल फील्ड से रिलेटेड रहे हैं, हालांकि वो बाद में रेंजर, फॉरेस्ट रेंजर हो गए, पर इस तरीके से शुरू से एक झुकाव था मेडिकल फील्ड की तरफ। और जिस तरीके के बैकग्राउंड से हम और मेरे पिताजी आते हैं, वो एक छोटी सी जगह से आते हैं जहाँ स्वास्थ्य सेवाओं की काफ़ी कमी थी। तो एक बचपन से मोटिव था कि स्वास्थ्य सेवा के क्षेत्र में कुछ अच्छा ज्ञान अर्जित करके, कुछ अच्छा फील्ड चुन के लोगों तक उस सेवा को समुचित रूप से पहुंचा सकें।
बिल्कुल, ये जर्नी जो है ये स्टार्ट कहाँ से हुई?
आ, मैंने अपना एमबीबीएस जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल कॉलेज जबलपुर से किया। उसके बाद मैंने ऑर्थोपेडिक्स, एमएस ऑर्थोपेडिक्स जो है गांधी मेडिकल कॉलेज भोपाल से किया है। आ, उसके बाद कुछ समय मैं सीनियर रेसिडेंट भोपाल एम्स में था। फिर मैं एज अ कंसल्टेंट मैंने सीएमसी वेल्लोर जैसे प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूट में लगभग दो साल तक काम किया, जहां मुझे धीरे-धीरे काम करते हुए रियलाइज़ हुआ कि मेरा झुकाव जो है वो स्पोर्ट्स इंजरी की तरफ ज़्यादा है। तो मैंने एक ऑल इंडिया लेवल पे exam होता है जिसमें दो ही सीट होती हैं न्यू दिल्ली एम्स में स्पोर्ट्स इंजरी की पढ़ाई के लिए, तो उसके लिए मैंने फिर वो exam क्रैक किया और उसमें मैंने दो साल तक न्यू दिल्ली एम्स में स्पोर्ट्स इंजरी के क्षेत्र में फेलोशिप ली है। और उसके बाद से मैं nagpur में अपनी सेवाएं स्पोर्ट्स इंजरी के क्षेत्र में दे रहा हूँ। मैंने दत्ता मेघे ग्रुप का जो मेडिकल कॉलेज है, दत्ता मेघे मेडिकल कॉलेज, वो ज्वाइन किया as a sports injury consultant. उसी समय मैं उज्जवल मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल से जुड़ा, जहाँ के डायरेक्टर डॉक्टर उमरे सर के साथ में हमने वहाँ पर पूरा एक स्पोर्ट्स इंजरी सेंटर डेवलप किया है, जिसमें हम लोगों को स्पोर्ट्स इंजरी से रिलेटेड सुविधाएँ दे रहे हैं।
बिल्कुल, हम मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल देखते हैं, लेकिन स्पोर्ट इंजरी कंसल्टेंट स्पेशली ऐसा नहीं होता है वहाँ। तो ये आ, किस तरह से मतलब ये आ, जो है सब हुआ है, कैसे आप वहाँ ज्वाइन हुए हैं? क्योंकि आप दत्ता मेघे में भी आ, जो है कंसल्टेंट के तौर पर कार्य करते हो, तो कैसे जुड़े हो उज्जवल मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल से?
मैंने आपको जैसा बताया कि जब मैं नाग, nagpur लौटा तो मुझे लगा स्पोर्ट्स इंजरी के क्षेत्र में यहाँ पर बड़ा वॉइड है, लोगों में भ्रांतियाँ भी काफ़ी हैं और उससे रिलेटेड हम लोगों को लोगों को उचित रूप से समझाना चाहिए और उसके लिए जो प्रॉपर ट्रीटमेंट है, यदि वो ऑपरेशन है या बिना ऑपरेशन के भी है, तो वो लोगों तक सही जानकारी पहुंचना चाहिए। उसी को लेकर मैंने दत्ता मेघे मेडिकल कॉलेज ज्वाइन किया। साथ ही जब हिंगना क्षेत्र में मैं काम कर रहा था तो जो डॉक्टर उमरे हैं उनके संपर्क में आया और हमने फिर उज्जवल मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल में इस तरीके से एक जिसको कहते हैं एक प्रारूप बनाया कि हम इस जगह पे एक ऑर्थोपेडिक और स्पोर्ट्स इंजरी के लिए एक अच्छा सेंटर डेवलप करते हैं, जो भविष्य में यहाँ के लोगों के लिए एक अच्छी सुविधा प्रदान कर सके।
बिल्कुल, जबलपुर, भोपाल, दिल्ली, वेल्लोर के बाद nagpur में आपकी जो है सेवा शुरू है, आप सेवा दे रहे हो।
जी।
क्या बताओगे उज्जवल मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल में आप जिस तरह जो है स्पोर्ट इंजरी कंसल्टेंट के तौर पर कार्य कर रहे हो, अभी तक कुछ ऐसे वाकया हुए होंगे जो आपके मतलब वो बताना चाहते हो आप दर्शकों को?
डेफिनेटली मैं उज्जवल मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल में काम करते हुए आ, मुझे सबसे बड़ी बात तो वैरायटी ऑफ केसेस देखने मिले जो ऑर्थोपेडिक्स भी थे, एक्यूट ट्रॉमा से रिलेटेड थे, क्योंकि एक बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया है जहाँ रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत सारे ट्रॉमा होते रहते हैं, जिनमें फिंगर से रिलेटेड, नी से रिलेटेड, शोल्डर से रिलेटेड काफ़ी सारे ट्रॉमा हैं और इन्हीं से मिलते जुलते मुझे काफ़ी सारे पेशेंट से भी इनकाउंटर हुआ जो लगभग उस चीज़ को लेके परेशान हो रहे थे जिनको लिगामेंट इंजरी थी या जो कंधे के रोटेटर कफ के टीयर से परेशान थे, बट जो प्रॉपरली जिनका डायग्नोसिस नहीं हो पाया था और जो काम करने में अपने पूरी तरीके से अपनी क्षमता से काम नहीं कर पा रहे थे, तो ऐसे लोगों को हमको हमने सेग्रीगेट किया, उनका प्रॉपर ट्रीटमेंट बनाया और उनमें से अधिकतर लोगों को बहुत ही रीजनेबली कोशिश रेट पे हमने जो बेस्ट सुविधाएं हैं, जो लगभग सबसे आला दर्जे की सुविधाएं हैं, ऑपरेशन करके उन्होंने उन्हें उनकी पूरी क्षमता के साथ कार्य करने में मदद प्रदान की है।
स्पोर्ट इंजरी जो है वो कहाँ, मतलब कोई भी सोचता है स्पोर्ट इंजरी ये सिर्फ स्पोर्ट्समैन को हो सकती है, लेकिन अभी आपने हमें हमें बताया कि जिस तरह से इंडस्ट्रियल एरिया है हिंगना, तो वहाँ भी कुछ ऐसे ट्रॉमा होते हैं, आपने बहुत केसेस वहाँ हैंडल किए, तो स्पोर्ट इंजरी क्या होती है और ये कैसे होती है, क्या बताएँ?
स्पोर्ट्स इंजरी हम जनरल लैंग्वेज में बोलते हैं, मतलब कि नॉर्मली ये एथलीट्स में और जो जिसको हम बोलते हैं contact and non contact sports, particularly high velocity sports जैसे फुटबॉल, क्रिकेट, बैडमिंटन, इनमें ज़्यादा होती है, जिसमें मोस्टली लिगामेंट इंजरीज हैं जो नी की हैं, जैसे anterior cruciate ligament, posterior cruciate ligament या शोल्डर की रोटेटर कफ इंजरीज या कंधे के जोड़ का बार बार उतर जाना। तो ये इंजरीज कॉमन होती हैं, बट रोज़मर्रा की ज़िंदगी में या फिर पर्टिकुलरली जो इंडस्ट्रियल एरिया में हैवी वर्कर्स हैं जिनके जिनके रोज़ में जिनको भारी काम करने पड़ते हैं, उनमें भी इस इंजरीज के होने के काफ़ी ज़्यादा संभावना है। क्योंकि धीरे धीरे अभी हमारे समाज में और इंडस्ट्रियल जैसे जैसे अथॉरिटीज़ आती जा रही हैं, रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ आती जा रही हैं, वहाँ का माहौल सुधरता जा रहा है, फिर भी जो लेबर वर्कर, लेबर क्लास है और जो वहाँ का वर्किंग क्लास है, उनको वहाँ पर काफ़ी सारे काम में ऐसा होता है जहाँ पे उनको हैवी वर्क और अपनी कैपेसिटी से ज़्यादा वर्क करना होता है, तो उनमें इन इंजरीज़ के चांसेस बढ़ जाते हैं।
बिल्कुल, ये बात तो सही कहा आपने कि जो इंजरी है वो जिस तरह से अभी डेवलपमेंट हो रहा है, हमें देखने मिल रहा है कि इंजरी भी हमें देखने मिल रही है, पेशेंट जो है केसेस आने लगे। क्या बताना चाहोगे क्या इन लेबर वर्कर्स को या फिर जो एथलेट्स है जो स्पोर्ट्स खेलते हैं उन्हें क्या बताना चाहोगे आप, किस तरह से बचा जा सकता है या क्या उपाय हो सकते हैं?
बिल्कुल आपने अच्छा सवाल पूछा, क्योंकि सेम उस पर्टिकुलर एरिया हिंगना एरिया के आसपास में काफ़ी सारे कबड्डी प्लेयर्स भी रहते हैं जो कि महाराष्ट्र nagpur डिस्ट्रिक्ट को इवन कुछ प्लेयर्स जो हैं वो महाराष्ट्र को रिप्रेजेंट कर रहे हैं राज्य स्तर पर। तो ऐसे भी बहुत सारे पेशेंट्स को हमने उज्जवल क्लिनिक में देखा है और उन उनको ट्रीट भी किया है। पर्टिकुलरली ये होता है, उससे बचने के लिए हमें अपनी शरीर को एक, एक तरीके से तैयार करना होता है। हमारे यहाँ भ्रांतियाँ ये होती है कि हम सडनली किसी दिन कुछ मोटिवेशनल देख लेते हैं या हम कुछ मोटिवेटेड मोटिवेशनल स्पीकर से मिल लेते हैं और हम नेक्स्ट डे से फुल फ्लेजिड या पूरे अपने जोश के साथ उन चीज़ों को करने में चालू हो जाते हैं। बट उसके लिए हमको ये समझना होगा बेसिक कि हमारा शरीर उस चीज़ के लिए तैयार नहीं है। पहले हमें अपने शरीर को एटलीस्ट एक महीना डेढ़ महीने का समय देके उन सब गतिविधियों के लिए तैयार करना होता है। यदि हम पहले दिन से दो किलोमीटर चार किलोमीटर दौड़ना चालू कर देंगे तो डेफिनेटली हमारा पैर, हमारे पैर, हमारे कमर के हिस्से उस चीज़ के लिए तैयार नहीं है। तो यही बताना चाहूँगा कि जब भी आप कुछ डिसाइड करें, कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी या कुछ भी जिम का एक्टिविटी या आप कुछ कसरत शुरू करना चाहते हैं तो पहले शरीर को उसके लिए प्रॉपर तरीके से तैयार करना ज़रूरी होता
बिल्कुल। उज्जवल मल्टीस्पेशलिटी हॉस्पिटल और आपका फ्यूचर प्लान क्या है? मतलब आगे किस तरह से कुछ सोचा है?
है। देखिए, हमने अभी ये जाना है कि ऑलमोस्ट समृद्धि हाईवे से लेकर जो हिंगना टी पॉइंट तक है, उसमें ऐसे तो बहुत से हॉस्पिटल हैं, पर स्पेशलिटी हॉस्पिटल के तौर पे हम ये चाहते हैं कि हम वहाँ पर इथिकल एंड अफोर्डेबल, ये दो वर्ड में मैं इसको कंसाइज करना चाहूँगा कि ये सुविधाएँ हम उनको प्रदान कर सकें ताकि उनको एक सही गाइडलाइन मिल सके किसी भी चीज़ को प्रॉपरली ट्रीट करने का, वो कंफ्यूज ना हो, क्योंकि उस जगह का जो पॉपुलेशन है वो मोस्टली ऐसा है जो जिनको समझ चीज़ों को समझने के लिए थोड़ी ज़्यादा टाइम और उनको एक्सप्रेशन की ज़रूरत है। तो ऐसे लोग, हम ये चाहते हैं कि हम अपने हॉस्पिटल में उनको किसी भी चोट के बारे में विस्तृत जानकारी दे सकें और उनको सही ट्रीटमेंट बता सकें और उसका वहीं पर सही मायने में और एक उचित दाम पर उनका इलाज कर सकें।
बिल्कुल। आपने जैसे बताया कि आपने जो स्पोर्ट इंजरी कंसल्टेंट का जो कोर्स किया है उसके लिए पूरे देश भर में दो ही सीट्स अवेलेबल हैं।
जी हाँ, दिल्ली एम्स में दो ही सीट।
बिल्कुल। तो आने वाले जनरेशन जो इस फील्ड में आना चाहती है उन्हें क्या बताना चाहोगे, किस तरह से उन्हें वे बताना चाहोगे?
मैं ये चाहता हूँ कि आप ये बताना चाहता हूँ कि आप अपना पैशन फॉलो करें, किसी दूसरे को फॉलो ना करें। जो आप सभी चीज़ों के लिए ओपन रहें, टाइम दें सभी चीज़ों को, फिर जो आपको अच्छा लगता है वो करें। कोई दूसरा जो कर रहा है उसके पीछे जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल। अब एक आखिरी सवाल, जैसे कि आप स्पोर्ट इंजरी कंसल्टेंट हो, क्या बताना चाहोगे जो स्पोर्ट्स से रिलेटेड है उन्हें?
देखिए, अच्छा चीज़ है, मुझे ये मैं बड़ा सौभाग्यशाली हूँ कि अभी जो इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मैच हुआ था nagpur में, उसमें मुझे as a sports injury consultant Indian team को बैक करने का मौका मिला। एंड मैंने उस, उसमें देखा कि जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो मैच होते हैं उनमें एक अलग तरीके का एनर्जी होता है। तो मैं अभी सारे यूथ को यही बता यही कहना चाहता हूँ कि हमें उस इंटेंसिटी को समझना होगा। हमें सिर्फ सोचने पे नहीं, उस चीज़ को करने पे भी ध्यान देना होगा।
बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने इतनी अच्छी जानकारी हमें दी है। आ, दर्शकों तक हमारी आपकी जो जानकारी दी है वो हम पहुंचा रहे हैं। जिस तरह से जो भी स्पोर्ट्स वाले हो या जो भी लोग हमें देख रहे हो उन तक आपकी जो जानकारी है वो पहुंच चुकी है। आ, आगे भी हम इस कार्यक्रम में आपको आ, हर ऐसे व्यक्तित्व से मिलाएंगे जो आपको उपयुक्त ऐसी जानकारी दे सके। आज की खास मुलाकात में वक्त चला यही रुकने का। देखते रहिए INBCN NEWS।
Audio Jungle.